इन दिनों भोजपुरी में एक विवाद बड़ी तेज़ी से गहरा रहा है कि रियल ट्रेंडिंग स्टार कौन है, किसका गाना सबसे पहले ट्रेंडिंग में आया था। तो आपको बता दें कि इसमें ज़्यादा दिमाग के घोड़े दौड़ाने की ज़रूरत ही नहीं है। जी हाँ, आपको हम बता देते हैं कि सन 2018 में पहली बार पवन सिंह का होली सॉन्ग सूख गईल रहरिया जो है वो ट्रेंडिंग में आया था और उसके बाद 2019 में खेसारी लाल यादव के सॉन्ग ने ट्रेंडिंग में एंट्री मारी थी। जो लोग ये कहते हैं कि भोजपुरी को असली ट्रेंडिंग अगर किसी ने सिखाई है तो खेसारी ने, तो उन्हें आप पावर स्टार पवन सिंह का ये गाना दिखा सकते हैं जो सन 2018 में होली के मौके पर आया था। से आपको ये बता दें कि इसमें कोई शक नहीं है कि खेसारी लाल यादव सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में रहते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा समय तक अगर कोई ट्रेंडिंग में रहता है, यानी कि आप समझने की कोशिश कीजिए, सबसे ज़्यादा गाने खेसारी के ट्रेंडिंग में आते हैं नो डाउट, लेकिन वो बहुत कम टाइम के लिए आते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर ट्रेंडिंग का रिकॉर्ड अगर किसी का गाना आया है और बहुत दिनों तक रहा है, महीनों तक रहा है, लगातार रहा है, तो वो कोई और नहीं, वो पवन सिंह है। क्योंकि ये कहना कि पावर स्टार पवन सिंह के गाने ट्रेंडिंग में कम आते, जी हाँ, कम भले से आते हों, लेकिन अगर आप इस साल के कुछ गाने देखेंगे तो लगातार पावर स्टार पवन सिंह तकरीबन 4 से 5 महीने तक ट्रेंडिंग में किसी न किसी गाने को लेकर बने हुए हैं। तो इसलिए भोजपुरी के रियल ट्रेंडिंग स्टार अगर किसे भी कहना चाहिए तो पावर स्टार पवन सिंह को कहना चाहिए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।